तो दोस्तों काफ़ी दिनों से हमने एंड्रॉयड क्रिकेट के ऊपर कोई बात किया नहीं है, तो मैंने सोचा कि चलो आज हम एंड्रॉयड क्रिकेट गेम के ऊपर थोड़ा बात कर लेते हैं फिर। तो दोस्तों आपको याद होगा मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आपको एक ऐसा क्रिकेट गेम के बारे में बताया था जो कि एंड्रॉयड का one of the best cricket game बन सकता है आगे आने वाले फ्यूचर पर। तो अभी के स्टेज पर जब ये गेम रिलीज़ हुआ था तो बहुत लोग हालांकि इससे काफ़ी नाराज़ हुए थे क्योंकि गेम में काफ़ी सारे इन गेम बग्स भरे पड़े थे और काफ़ी सारे अपडेट्स की इस गेम को रिक्वायरमेंट थी, ठीक है ना। पर हालांकि उन्होंने सिर्फ एक दिन के अंदर ही अंदर 50% इन गेम बग्स को फिक्स कर दिया था। पर यस, और भी कई सारे अपडेट और इंप्रूवमेंट की जरूरत है इस गेम को और भी बेहतरीन बनाने के लिए। और आज के इस वीडियो पे हम कुछ इन्हीं सारे अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं और जो जो अपडेट्स और फीचर्स के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ वो मैं नहीं बोल रहा हूँ, वो खुद इस गेम के डेवलपर्स ने सबको बताया है कॉमेंट्स के थ्रू। तो उन्होंने कॉमेंट किया था अपने एक वीडियो के ऊपर जहाँ पर उन्होंने लिखा था कि हाँ, हमें पता है कि इस गेम में बहुत सारे बग्स भरे पड़े हैं और हम मेहनत कर रहे हैं इसको और भी बेटर बनाने के लिए, बहुत सारे बग्स को फिक्स करने के लिए। और नीचे आप देख सकते होंगे कि 267 रिप्लाईज, मतलब कि नीचे बहुत लोगों ने उनसे सवाल किया इस गेम के बारे में, अपकमिंग अपडेट्स के बारे में, और उन्होंने कुछ कुछ कमेंट्स को रिप्लाईज भी किया। तो सारे जो कमेंट्स है उन सबको मैंने सोचा कि चलो एनालिसिस करके और पढ़ के आपको बता दिया जाए कि क्या क्या अपडेट्स आगे आने वाले हैं इस गेम में। तो जो जो फीचर्स और अपडेट्स के बारे में उन्होंने कमेंट्स के थ्रू बताया था तो उन्हीं सारे कमेंट्स को हम पढ़ के उसको एनालिसिस करके इस वीडियो को बना रहे हैं, मतलब कि इस वीडियो पर बात करने वाले हैं उन्हीं सारे चीज़ों के ऊपर। और इतना सारा कमेंट्स वैसे भी कोई पढ़ता नहीं है तो ज़्यादातर लोगों को इस चीज़ के बारे में पता होगा भी नहीं वैसे। तो अगर आप इस गेम के सारे अपडेट वगैरह के बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो को एकदम एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं सिर्फ 208 लाइक्स का। I hope कि आप लोग कर दोगे। पिछले वीडियोस में 350 के लाइक के बदले आप सबने 600 प्लस लाइक कर दिए थे और 200 तो उसके सामने कुछ भी नहीं है। I hope कि आप सब पूरा कर दोगे। तो एनीवेज चलो दोस्तों फिर बिना किसी वक्त गवाए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों जिन लोगों को नहीं पता है उनको मैं बता दूं, ये जो गेम है वो रिलीज हुआ था 6 मई को, और जब ये गेम रिलीज हुआ था तो उसमें बहुत सारे बग्स भरे पड़े थे, मतलब कि गेम ठीक से जो है वो प्लेबल हो नहीं पा रहा था, मतलब कि बहुत ही सारे बग्स थे उसमें। पर एक दिन के अंदर ही अंदर 7 मई को एक छोटा सा अपडेट आया था इस गेम में, जिसके चलते 50% तक का जो बग था वो फिक्स हो चुका था। और उस घटना के बाद जाके ये कॉमेंट उन लोगों ने किया था, ठीक है ना। तो उस कॉमेंट में उन्होंने बेसिकली लिखा था कि हाँ, हमें पता है कि इस गेम में बहुत सारे बग्स भरे पड़े हैं, और जब हमने बोल दिया कि प्ले स्टोर का ये सबसे बेस्ट क्रिकेट गेम बनने वाला है तो हाँ, उसके ऊपर भी हमें काम करने की बहुत ही ज़्यादा जरूरत है। कुछ यही चीज़ें उन्होंने लिखा था वहाँ पर। तो वहाँ पर नीचे रिप्लाई करते वक्त किसी ने वहाँ पर एक पूरा ऐसे इधर लिख दिया है, पर शॉर्टली वो कहना चाहता है कि गेम जो है वो 3 GB RAM पर ठीक से चल नहीं रहा है। तो इसके जवाब पर डेवलपर्स ने कहा है कि उनके पास टेस्टिंग के लिए दो 3 GB RAM वाले फ़ोन थे और उन सब में ये ठीक ठाक काम कर रहा था, ठीक है ना। मतलब कि उनके पास जो 3 GB RAM वाले फ़ोन थे उसमें ये गेम ठीक से काम कर रहा था। पर उन्होंने ये भी लिखा है कि उनके एक डेवलपर्स के पास थोड़ा पुराना वाला 3 GB का फ़ोन था पर उसमें क्या हुआ कि गेम जो है वो बहुत ही ज़्यादा हैंग करने लगा, मतलब कि जो गेम है वो पूरी तरीके से 3GB RAM के लिए ऑप्टिमाइज्ड अभी हुआ नहीं है, तो इसलिए उनको पूरी तरीके से 3GB RAM को एक्सक्लूड करना पड़ा। और जब पूरी तरीके से 3GB RAM के लिए गेम जो है वो ऑप्टिमाइज हो जाएगा तब जाके वो लोग इस गेम को 3GB RAM के लिए अच्छा खासा प्लेबल बना देंगे, ठीक है ना। तो अगर आपके पास 2GB या फिर 3GB वाला लो एंड फोन है तो don't worry, it will work on your device soon. तो नेक्स्ट उनको किसी ने पूछा है कि इसमें रोस्टर्स थोड़े पुराने क्यों है, मतलब कि इसमें श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत और ये सब प्लेयर्स क्यों नहीं है, तो फिर तो रोस्टर्स कब अपडेट होगा। तो इन्हीं सारे क्वेश्चन के रिलेटेड उसने सवाल किया था। और भी कई सारे लोगों ने थोड़ा बहुत सवाल किया था बहुत सारे चीज़ों के ऊपर, तो उसके जवाब में उन्होंने कुछ लिस्ट दे दिया, मतलब कि एक लिस्ट दे दिया और बताया कि इन सब के ऊपर उन्होंने ऑलरेडी काम शुरू कर दिया है, जो कि इस गेम के सीजन 2 में जरूर आपको देखने को मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं वो फिर सारा चीज़ें क्या क्या है, एक बाय एक देख लेते हैं फिर। तो सबसे पहले जो उन्होंने लिखा है वो ये है कि टूर्नामेंट मोड, मतलब कि आपको पता होगा कि इस गेम में अभी टूर्नामेंट के ऊपर ज़्यादा कुछ खास ध्यान उन लोगों ने दिया नहीं है, मतलब कि इस गेम में कोई खास टूर्नामेंट इधर है नहीं। पर जी हाँ दोस्तों, ऐसा हो सकता है कि आगे इस गेम में हमें बहुत ही जल्दी से IPL और T20 world cup और बाकी कई सारे टूर्नामेंट्स लाइक वर्ल्ड कप और एशिया कप, ये सारे टूर्नामेंट्स भी हमें देखने को मिल जाए। और टूर्नामेंट का होना काफ़ी कमाल चीज़ होता है गेम के लिए, मतलब कि गेम को जो खेलने का एक्सपीरियंस होता है वो बहुत ही आगे चला जाता है टूर्नामेंट ऐड करने से। तो अगर इसमें IPL देखने को मिल जाए तो बहुत ही मजा इसमें आ सकता है। पर उनको ये चीज़ भी ध्यान रखना होगा कि इसमें ऑप्शन भी उनको देना चाहिए, और हाँ थोड़ा कम पैसा या फिर थोड़ा कम डायमंड उनमें रखना चाहिए, या फिर अगर पॉसिबल हो सके तो पूरा फ्री रख दे तो भैया मज़ा ही आ जाएगा। पर ये चीज़ थोड़ा ज़्यादा हो गया, थोड़ा कम पैसा या फिर थोड़ा कम डायमंड वगैरह रखा जा सकता है। और बाकी तो देखना पड़ेगा कि बाकी टूर्नामेंट्स वगैरह भी फ्री होते हैं या फिर पेड। तो नेक्स्ट उन्होंने लिखा है कि कैरियर मोड, मतलब कि आपको पता होगा कि जैसा DBC 14 और 17 जैसे गेम्स में होते हैं, लाइक उनमें कैरियर मोड हमें देखने को मिल जाता है, जिसमें हम अपने हिसाब से किसी लोकल नेम से अपना जो एक करियर है, अपना पर्सनल करियर वो शुरू कर पाते हैं क्रिकेट फील्ड में, और एंड में उसे इंटरनेशनल लेवल रणजी ये सब खिला सकते हैं, उसमें एंट्री दिलाने की कोशिश करते हैं हम, तो बहुत मज़ा आता है एक कैरियर मोड पे क्रिकेट गेम को खेलने में, ठीक है ना। तो सेम चीज़ अब इस गेम में भी हमें देखने को बहुत ही जल्दी मिल सकता है। सिर्फ इस कमेंट में नहीं, उन्होंने बाद में एक और कमेंट में भी एलाबोरेट करके लिखा था कि कैरियर मोड जो है वो बहुत ही जल्दी इस गेम में आने वाला है, मतलब कि इस गेम में भी हम इसी टाइप के ग्राफिक्स के साथ हम अपना जो कोई लोकल नेम से अपना एक कैरियर शुरू कर सकते हैं, उसको प्रैक्टिस वगैरह कर पाएंगे, और मैं भी आगे कैरियर को आगे बढ़ाकर और भी कई सारे ऑप्शन होंगे शायद उधर। तो देखना होगा कि कैरियर मोड को वो लोग कितना अच्छे तरीके से डेवलप करते हैं। तो अब नीचे कमेंट करके आप बताओ कि क्या आपको कैरियर मोड पे क्रिकेट गेम खेलना पसंद है या फिर नहीं। तो उसके बाद उन्होंने डोमिनेटर मोड और बीच और स्ट्रीट मोड के बारे में भी बात किया है, उनके बारे में भी उन्होंने मेंशन किया है। अब यार डोमिनेटर मोड का मतलब I think कुछ टारगेट वगैरह दिया होगा, लाइक 2 ओवर में 30 रन करके दिखाओ, और अगर कर दिया तो कुछ रिवार्ड वगैरह मिलेंगे शायद, कुछ डायमंड या फिर कुछ इन गेम करेंसीज मिल जाएंगे शायद आपको, मतलब कि इन्हीं सारे टाइप का चीज़ें होगा शायद मेरे हिसाब से। अगर कुछ और है तो नीचे कमेंट करके बता दो अगर आपको पता है तो। और बीच और स्ट्रीट के बारे में भी उन्होंने लिखा है, तो I think इसमें बीच क्रिकेट और स्ट्रीट क्रिकेट भी देखने को मिल सकता है। अब यार इसी गेम के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगा, या फिर अग्नि इंटरैक्टिव कंपनी अपना ही कोई और बीच क्रिकेट गेम लॉन्च करेगा, तो अभी इस चीज़ का मुझे कोई आइडिया नहीं है। पर मेरे हिसाब से इन्होंने जैसा लिखा है I think इसी गेम में ही हमें बीच क्रिकेट या फिर स्ट्रीट क्रिकेट देखने को मिल जाए।
पर फिर भी मेरे हिसाब से इसी सेम गेम में बीच क्रिकेट और स्ट्रीट क्रिकेट डालने का कोई वैसा मतलब तो निकलता नहीं है। मतलब कि I think कि इंटरनेशनल क्रिकेट को ही ज़्यादा फोकस करना चाहिए इनको मेरे हिसाब से। और आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करके बता देना कि क्या इस गेम में ही अगर बीच क्रिकेट और स्ट्रीट क्रिकेट आए तो क्या अच्छा होगा या फिर नहीं। तो एनीवेज अब नेक्स्ट यार इन्होंने जो लिखा है वो ये है कि यार जर्सी का भी अपडेट वो लोग निकालने वाले हैं, मतलब कि उसके टेक्सचर वगैरह को और भी ज़्यादा डिटेल्ड वो लोग बना देंगे और मैं भी जर्सी नंबर के ऊपर भी कुछ काम हो सकता है। और सिर्फ जर्सी नहीं बल्कि फेसेस को भी थोड़ा और स्ट्रक्चर्ड और थोड़ा उस पर टेक्सचर ऐड करने का भी उन्होंने लिखा हुआ है वहाँ पर। मतलब कि फेसेस में भी आपको थोड़ा बहुत और अपडेट देखने को मिल जाएंगे। आपको पता होगा फेसेस में कुछ खास ज़्यादा काम किया नहीं गया था, तो मेरे हिसाब से रियल क्रिकेट जैसा हो सकता है। लाइक आपको एकदम डिटो फेस तो देखने को नहीं मिलेगा, पर फिर भी काफ़ी हद तक इंस्पायर्ड फेस तो देखने को मिल ही जाएगा। फिर उन्होंने ये भी लिखा हुआ है कि पॉपुलर पॉपुलर बॉलर्स के एक्शन के जो वर्जन है वो भी इसमें सेम टाइप का डाला जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे बुमराह बॉल डालता है ना, आपने देखा होगा, तो इसी गेम के अंदर अगर बुमराह को लेकर आप बॉलिंग करोगे तो वो भी सेम बुमराह टाइप का ही बॉल डालेगा। अब ये चीज़ देखने में बहुत सही लगेगा। आपको पता होगा जो इमरान ताहिर होता है वो भी थोड़ा अलग टाइप का बॉल डालता है और जब विकेट वगैरह मिल जाता है तो उसका सेलिब्रेशन एकदम नेक्स्ट लेवल होता है। तो इसी सेम टाइप का सेलिब्रेशन और बॉल डालने का वर्जन, ये सब चीज़ें इस गेम में डालने का कोशिश वो लोग कर रहे हैं। तो अगर ये चीज़ भी ऐड हो जाए तो भैया इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। तो उसके बाद इन्होंने बीच क्रिकेट का कुछ कस्टमाइजेशन वगैरह भी इधर लिखा हुआ है। तो पहले तो ये चीज़ अभी कंफर्म नहीं हुआ कि बीच क्रिकेट इसी में आएगा, क्या होगा क्या नहीं, पर इसके अंदर उन्होंने कस्टमाइज भी लिखा है। पर यह भी लिखा हुआ है कि ये सीजन 2 में नहीं बल्कि सीजन 3 में आ जाएगा, ठीक है ना। मतलब कि इसका सिंपल मीनिंग ये हुआ कि बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो सीजन 2 में आएगा और ये जो चीज़ें हैं वो सीजन 3 में आएगा, ठीक है ना। तो उसके बाद उन्होंने फील्डिंग और कैच पकड़ने के बारे में भी कुछ लिखा हुआ है उन्होंने। आपको पता होगा कि फील्डिंग को भी इसका लेके बहुत सारे इशूज़ थे, मतलब कि फील्डिंग सही से सिंक हो नहीं रहा था, मतलब कि कभी कभी फील्डिंग सही से सिंक नहीं होता था। मतलब कि जैसे पबजी आपने खेला होगा ना, जब भी आपका 800-900 पिंग होता है उसमें कैसा होता है, तो सेम टाइप का चीज़ कुछ इसमें होता था, ठीक है ना। मतलब कि फील्डर बॉल तो पकड़ लेता था और थ्रो भी कर देता, पर फिर भी मतलब कि वो सिंक नहीं हो रहा था सही से, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी बहुत ही जल्दी फिक्स हो जाएगा। और उसके साथ ही साथ बाउंड्री एंड में जो एनिमेशन होते हैं, आपने देखा होगा WCC 2 और WCC 3 में काफ़ी कमाल के एनिमेशन हमें देखने को मिल जाते हैं। तो इसमें भी कुछ खास अच्छे टाइप का एनिमेशन अभी के लिए तो फिलहाल है नहीं, पर आगे ऐसा उन्होंने लिखा है कि एनिमेशन के ऊपर वो थोड़ा काम करेंगे और उसको भी और बेहतरीन बना देंगे वो लोग। तो वैसे आपको क्या लगता है इन सारे फीचर्स के बारे में, मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो वैसे तो इस वाले कमेंट पर उन्होंने लगभग सारी चीज़ों के बारे में बता दिया जिसके ऊपर वो अभी करंटली वर्क कर रहे हैं, पर यह शायद सीजन 2 का ही होगा और आगे भी कई सारी चीज़ें सीजन 3 और 4 में आने वाले हैं। और बाय the way उन्होंने पब्लिकली ये भी बोला है कि लोगों को टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत है नहीं, जहां पर वो खुद ये बोल रहे हैं कि आने आगे वाले टाइम पे जो प्ले स्टोर में ये जो गेम है वो सबसे बेस्ट एंड्रॉइड क्रिकेट गेम बनने वाला है। और उनको भी ये बात पता है कि उसके लिए उनको बहुत बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ेगा, जो कि वो जरूर करेंगे। और क्या लगता है आपको दोस्तों, क्या ये गेम WCC 2 और WCC 3 ये सबको बीट कर पाएगा? मैं अपना बताऊं तो जी हाँ कर सकता है, पर वह तब पॉसिबल होगा जब ये जो डेवलपर्स जो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं अगर सही में वो ये सब चीज़ों के ऊपर काम करते हैं तो हो सकता है कि ये गेम बहुत ही आगे निकल जाए।
और क्या पता WCC 2 और WCC 3 से भी बेहतर बन जाए, क्या पता। और वैसे कमेंट सिर्फ यही नहीं थे, आगे उनको किसी ने ग्राफिक्स के बारे में भी पूछा है तो उन्होंने वहाँ पर यह बोला कि ग्राफिक्स जो है वो बहुत ही ईजी फिक्स होगा। मतलब कि उन्होंने बोला है कुछ लाइट वगैरह ज़्यादा हो गया है उसके चलते गेम का ग्राफिक्स इतना अच्छा अभी लग नहीं रहा है, पर उन्होंने ये बोला कि ये चीज़ बहुत ही ईजिली फिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब कि आगे आने वाले टाइम पे इस गेम का भी जो ग्राफिक्स है वो बहुत ही जल्दी नेक्स्ट लेवल पर होगा, ठीक है। फिर किसी ने उनसे मैनुअल अपील के बारे में भी पूछा था, शायद उसने मेरा वीडियो देख लिया था, वहाँ पर मैंने उस वीडियो पे बोला था कि मैनुअल अपील अगर आएगा तो बहुत ही मजा आएगा। तो उसके जवाब में उन्होंने ये बोला कि पॉजिटिव साइन दिखाया वहाँ पर बेस्ट ऑफ लक टाइप का, जिसका मतलब ये हो सकता है कि वो कंसिडर करेंगे इस चीज़ के बारे में और सोचेंगे इस चीज़ के बारे में कि क्या ऐड हो सकता है और नहीं। और बाय the way उसके बाद उन्होंने ज़्यादा रिप्लाईज यहाँ पर दिया नहीं, क्योंकि यार बहुत लोग जो है वो सेम चीज़ को बार बार यहाँ पर पूछने लगे। और मतलब कि शुरुआती में तो उन्होंने बोल दिया कैरियर मोड आ रहा है, पर फिर भी 15 लोग सेम क्वेश्चन को बार बार पूछ रहे हैं, तो कुछ नया पूछो यार, वो लोग आंसर कर देंगे और शायद कंसिडर पे भी लाएंगे कि क्या चीज़ें पॉसिबल है या फिर नहीं। पर सेम क्वेश्चन को बहुत लोग बार बार उनसे पूछने लगे तो वो ज़्यादा रिप्लाईज अभी बाद में दिया नहीं, पर फिर भी एक दुका रिप्लाई तो उन्होंने बाद में दिया ही था। वैसे इनके सारे रिप्लाईज को अगर हम समराइज करके एक छोटा सा लिस्ट बनाए तो वो कुछ ये होंगे। तो number 1 more better graphics, number 2 career mode, number 3 detailed bowling animation, number 4 better detailed fielding, number 5 बेहतरीन फेसेस, और number 6 new tournaments like IPL वगैरह, और नंबर 7 बीच क्रिकेट, और नंबर 8 जितने भी सारे बग्स है इस गेम में वो भी सारा चीजें बहुत ही जल्दी फिक्स हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों कुछ यही थे इस गेम के फीचर्स और अपडेट्स जो कि 100% कंफर्म हो चुके हैं कि इस गेम में आने वाला है बहुत ही जल्दी से। अब आपको क्या कहना है इस गेम के बारे में नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि क्या आपको लगता है कि आगे आने वाले टाइम पे ये गेम बहुत ही अच्छा गेम बन सकता है, और नीचे ये भी बताना कि क्या अभी आपके फ़ोन में ये गेम इंस्टॉल्ड है और क्या काम कर रहा है या फिर नहीं। तो सारी चीज़ें नीचे कमेंट पे बता देना, मैं बैठा हूँ सारे कमेंट्स में इधर पढ़ रहा हूँ, तो नीचे कमेंट में जरूर बताना। और बाय the way दोस्तों बस यही था आज का वीडियो, यही थे सारे अपडेट्स जो इस गेम में बहुत ही जल्दी से आने वाले हैं। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा। तो एनीवेज दोस्तों अभी हम चलते हैं दोस्तों शाउटआउट्स के और उसके थोड़ी देर बाद हम इस वीडियो को एंड करेंगे। तो Anshuman gaming huge shout out to you, और प्रेमकार चौहान, रजनीश, रियान मेहता, ठाकुर साहब आप सबको भी बहुत बड़ा वाला शाउट आउट, और MX22AA आपको भी बहुत बड़ा वाला शाउट आउट, और BG गेमो हेड राभेल और अनिडट लकी भट्ट और क्रिकेट ब्रांड आप सबको भी बहुत बड़ा वाला शाउट आउट, और रोहित मनोतिया प्रोफेशनल गेमर और राज सिंघा और आदित्य गेमिंग सेंटर और अनिल तिवारी आप सबको भी बहुत ह्यूज वाला शाउट आउट। तो thank you दोस्तों कमेंट वगैरह करने के लिए। अगर आप नए हो और आप चाहते हो कि मैं आपको ठीक ऐसे ही छोटा सा शाउट आउट दे दूँ अपनी अगले वाले वीडियो पे, तो बस इसी वाले वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको अगले वाले वीडियो पे ठीक ऐसे ही शाउट आउट दे दूंगा। तो एनीवेज दोस्तों आज के वीडियो पे बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा, और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ यार लाइक कर देना। दोस्तों 8 लाइक का हमने एम रखा है, और अगर आप नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार अभी का भी सब्सक्राइब कर दो। तो एनीवेज दोस्तों मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक कमाल के नेक्स्ट वाले वीडियो पे, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।